जै गुरुजी प्रमहस्योगानन के चरण में प्रणाम करते हुए मैं डॉक्टर पीके दिक्षित शेखर आईएस अकेडमी गाजिवास से UPSC और PCS एस्पिरेंट्स को आज इस वीडियो में ये बताना चाहता हूँ कि पहली बार में ही कैसे परिक्षा पास की जाती है प्रिमेंस इंटेडू सब परिक्षा पास करने का मतलब के वर प्रिपास करने है संपोर्ण लगबग एक सवावर्ष की तैयारी में जैसा कि हम 15 मंद देते हैं यहां शिकराहिस गाजियवाद में तो उतने में आप फुली प्रिपार हो सकते हैं अगर आप जीरो पर भी हैं तो मैं बिलकुल लगबग जीरो पर था और मैंने इसी प्रिगास तैयारी की थी ऐसा नहीं कि वो जमाना कोई और था 90, 81, 82, 83 में PCS हुआ, IS की एज नहीं थी मेरी लेकिन उस बख PCS में 3 लाख लोग बैठा करते थे UP PCS में और प्री नहीं होता था सोचिए कि इतनी सारी कॉपियर चेक होती थी पूरी-पूरी तो मुक्ति बात यह है कि अगर आप ने स्लेवस पढ़ दिया पूरा तसरली से एक दिन पूरा लगाईगे चाहे बनेगे तक स्लेवस आपने अगर पढ़ लिया है तो समझे कि आपने अपनरे परसेंट लगभग काम पूरा कर लिया सौप्रिश्ट काम कैसे पूरा किया जाता मैं बता रहा हूं उसके 15 परसेंट काम आपका पूरा हो गया क्योंकि आपका दिमाग भठके गर नहीं आपको पता है क स्लेवस में है और यह नहीं है आज के समय में UPSC का स्लेवस काफी इलेबोरेट है और बहुत अच्छे से एक्स्प्रेंड है जाता था तब यह उता था क्या पढ़ है क्या पढ़ है इसके बाद जो है आप 10-year पेपर्स जिनना कहते हैं बैक यह पेपर कहना चाईए है मार्केट में परचले थे 10-year paper, वो कई बार 16 साल के होते हैं, 22 साल के होते हैं, 23 साल के होते हैं, यो भी हो, फुल मिलाके back year paper, लेकिन बहुत back मत जाएगे, प्राचीन काल के papers solve मत करिये, लेखे, IS में 2011 से change हुआ है, इसका 3 का, PCS में 12 से, UP PCS में, और total mains का जो change हुआ है, UPSC में वो हुआ है 13 से, तो आप 2010 से कम से कम अब तक के सारे paper एक बार पढ़ लीजिए, आपको बहुत सारे questions में अर्थ ही समझ में नहीं आएगा, मत आने दीजिए, मेरी बात मानेंगे, तो सफल हो जाएगे, नहीं तो घिसरते रहेंगे, इसलिए पहले पढ़ डालिए, मैं 3 साल के लिए कहता हूँ, स्टाइटिंग में, आप कहेंगे, आज तो 5 साल के लिए, 3 एर में कहता हूँ, इसलिए कि शुरुआत में आप 3 एर पढ़ें, लेकिन चुबए trend चेंज हुआ है, उससे एक साथ पहले से अगर पढ़ लेंगे, तो better रहेगा, आपको भी समझ में आ जा इस बार इतने आए, इस बार कितने आने की सम्भावना है, पहले ऐसे आए ते ग्राफ ऐसे जारा, ऐसे जारा, ऐसे जारा, ऐसे जारा, ऐसे जारा, ऐसे जारा, अब यह कुछ नहीं होता है, total abrupt है, बिल्कुल यह सम्मत पढ़ें, आपको सारा पढ़ना है, अगर कहा गया सम चेंटे तो छोड़ दीजिए, पुरानी है बेकार है, कोई फैल है, कुछ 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 आ जाते हैं कभी-कभी, तर्थी पंचवर्शी उजना का फंड अलॉट्मेंट कितना था फलाना रिवा का ऐसी है, कभी-कभी उनकी PCS में से कुछ ना आते हैं, वो नोहों के लिए आई बात किसी को नहीं है, मालोग कोई कहने लेगे कि अकभर जिस हाती पे चड़ता था, उसका कौन सा कान छोटा था, कौन सा बढ़ा था, इस तरह के बेकार के question, ये कोई question है नहीं बैसे, मैंने अभी भी मनाया है, तुरंत निर्मेत है, ताजा एकदम अभी, तो इस तरह पेपर साइटर भी बनाते हैं, और उन questions के पीछे, student इतनी मोटी-मोटी किताब है, जो है, practically और इतनी मोटी-मोटी किताबं में डूवे रहते हैं, और इन ही को पढ़ते रहते हैं, और बीस questions ज्यादा सॉल्व नहीं कर पाते हैं, ये वाईयाब questions से इनको पढ़ने ही जब कर्फोत नहीं है, इनको बिना पढ़े आप पास हो जाएंगे, आपर पढ़िये, करेंट कोशापी एज वह पढ़ने ही करेंट नहीं होता है लेकिन शर्क expense घंपसे इनको पढ़ने हाई– उनको परहते हैं करेंट करेंट है, क्ढ़ने हैं से बना समय से सब्सक्रानति, जक्र अनलेसिस मत करिए किस साल में हिस्ट्री जगर्फी एकनॉमिक्स, करेंट एफेल्स और कॉंस्टिउशन और इसके उसके कितने कितने पुष्चन आये थे उससे पिछले साल कितने आये थे फिर आप ग्राफ बनाएं तमाम कोचिंग ये बने बनाए ग्राफ प्रवाइड करती ह पाई चार्ट बनाती हैं देखने बड़ा अच्छा लगता है वाव आप क्या एनलेसिस से एनलेसिस से कोई पास नहीं हो आज जिन तक इसलिए उनके जो महान वाओ जो पढ़ाने वाले हैं कभी पास नहीं हुए बिस्नेस अच्छा कर लेते हैं नो डाउट ही है क्योंकि सं करता हूँ आप मुझे पर ट्रस्ट करते हैं इसलिए यह हमारे आपके बीच का रेलेशन है प्रेटिक्स करता है कि नाले हो जाए यह बात में हमेशा कहता हूँ पर मैं कोई आर्गमेंट करने के लिए आपर नहीं हूँ मैं अपने विचार देने के लिए आपर हूँ वह मै आपको चहिए 100% तो अभी आपका 30% हुआ है आपने पेपर पढ़ दी अब पेपर कौन से पढ़ेंगे बैक एर पेपर किसके पढ़ेंगे बहुत साफ बास सुन लिए एक डम काम कोल के बिल्कुल बड़े-बड़े काम करके वो यह सुन लिए कि केवल GS CSET मत करिये इसले सा को पढ़ाता है आपको किस कोचिंग मुँ पढ़ रहे हुव वही पद लिए पॉच्छ और से पूचिये कर्द की वारे हैरे में पूचिये के इसके इस्यूज क्या है अगर राइट इसिव में और राइट पढ़ा रहे तो उसम्मिलान में गी है constitutional अट से क्यों रखा हुआ है, rights and issues कुछ और है, bus paper में रखा है, public policy, rights and issues, तो बहुत सारी चिलिज है, public sector initiative, social sector initiative, क्या initiative है, भाई, government policies, पढ़ लो सारी, अगर नहीं पढ़ोगे, तो कल्लियान नहीं होगा, कबाड़ा हो जाएगा, इसलिए इनको पढ़ दो, उनके वरोंसे मत रहeszो, जो राइट्स के नाम पर फ़ड़ा दे तें, irkman अर्ट राइट्स, राइट्स राइट्स हैँ, बहुत सारे राइट्स हैं, मैं सब ब्ताता हूँ सारी सीज़ाँ, यहाँ नहीं बता पा रहा है, इतना समय नहीं मैं आपको बता रहा हूं यह सब पढ़िये सोशल सेक्टर इनिश्येटिफ सोशल जो एकोनोमी है वो पढ़नी है आपको नॉट एकोनोमीक्स प्री इग्जाम में democratic नहीं है सोशल एकोनोमी है फस्ट पेपर के syllabus पढ़ो तो ध्यां से 15% अभी तो पूरा होगा जब पूरा सलिवस पढ़ोगे जाके हवावाई थोड़ी होगा पहले पढ़ो उसको आपका 30% काम होगा अगर आपको सारे question देख लिए आपको समझ वा जाएगा ये इतनी मोटी किताब जो मेज पर रखी होती तो ये मोटी किताब होती देख के लगता है डर जाया दूँ इस किताब में 80% बेकार है आपके काम का नहीं है कुछ नहीं काम का आपकी कार दरो मत अब वो 80% कौन बताएगा महान चिंतकों ने कहा हुआ है कि आपको 50 किताबे थमा देगा 55,000 का बिल बना देगा और काये कि ये रही किताब में आई इसकी आप खरीक किछले आएंगे फिर आपकी घर में सरपट केंगे क्या पढ़ों क्या ना पूरों शिकर में तो हम सब फ्री देते हैं टो टन बुक्स फ्री देते हैं कुछ नहीं खरीदना होता है आपको क्या छोड़ना है ये डिसाइट करने का फार्मूला मैंने बताया है कि पहले पढ़िये सलेवस बहुत कुछ छूड़े आएगा समझे आ रहा है कि रुबेकार है मुझे पढ़ने ही नहीं फिर उसके बाद पढ़िये अब उसके बाद आप गोथ्रू करिए ये देखिए कि आप इनमें से सबसे पहले क्या पढ़ सकते हैं आपका आपकी रुची सबसे ज़्यादा किसमें ये मत कहना मुझे से कि मुझे इसमें इंटरेस्ट नहीं है फिर तो आई इसका करिये शोड़ दो फिर आप बेकार प् पड़ेगा आपको रुची लेनी पड़ेगी रुची लेने पर आप बात दे हैं फ्रेडरिक विंसलो टेलर ने खहां हुआ है डो नोट डो इंटरेस्टिंग वर्क अणली बट मेक एनी वर्क इंटरेस्टिंग विच्याव तो डू जो आपको करना है उसे इंटरेस्टिं जिसने डिस्टिंग होते हैं तो हो जाना पड़ेगा ऐसे ही इंटरेस्ट लेना पड़ेगा अगर आप नहीं लेंगे तो बजारा नहीं होगा इसलिए इस तरह से पढ़ें अब ये सोची कोई पर्टिकुलर टॉपिक्स जो आपको अच्छे लग रहे हैं उनको आप करें और जिल्दी करें रोजाना अपने को कम से कम कम से कम मैं कितने घंटे बोलने वाला हूं आपके मन में उचल रहा होगा भी सर कह देंगे 15 गंटे 16 गंटे 18 गंटे करें यार पागल होगे क्या 18 गंटे पढ़ोगे बाकी काम काज कब करोगे बस्तिं पढ़ो 9 आवर्स द पक्की बादे तो टैक्ट यूव तो यूव तो इस्ट्डी नाए नावर्स अब पढ़ेंगे वह नाएन आवर्स नेट होगे यह नहीं है मस्ती करते हुए नाए नावर्स है अगर आपको रूची है तो संगीत सुनते हुए पढ़िये लेकिन आप टीवी देखते हुए नहीं पढ़ेंगे अगर टीवी देखते हुए पढ़ेंगे डेफिनिट्री डिस्ट्रक्शन होगा पक्के तौर पर तो देट टीवी या मोवाइल में वीडियो देखते हुए या एनिवे कुछ भी आप बातचीत करते हुए पढ़ रहे हैं शोर भरे कमरें पढ़ रहे हैं नहीं पहली बार में निकलना है देखो हमारी आपकी बात यहीं शुरूई थी जो शर्त है वो यह पहली बार में निकलने के लिए पहली बार में निकलने के लिए अपने कट ओफ मत करो अपने खास मित्रों से मिलो बात करो यह नहीं कि धेर करक नहीं sorry kumbraashi और यह बड़े मित्र परी होते बड़े मित्र जलदी बंते हैं बहुत जलदी और उनके हम बता देंगे किसी वीडियो में बहुत कुछ हम तो क्लास भी लेते हैं इस पर बताते भी हैं और जिने विश्वास नहीं ना मानने को बात हैं तो नो आर्गुमेंट लाइस लाइफ में आप रखो अगर फालतू आर्गुमेंट में पड़ो हैं अन्नेसरी अपना टेंशन लोगें सीधी बात यह आपको अरे सर्तो जो है एस्ट्रोजिक बात करने लगे छोड़ो हटाओ नहीं देखते वीडियो ठीक बटनाब के हाथ में खट सिक फिए खटम दूसर दो समेजारेशन लगें जहां कहीं बढ़िया डांस हो रहे हैं यहां कहीं बढ़िया जो है सौग्स यह म्हटक शुडू करदिया बढ़िया मूवी आ रहे हैं तो मैं अगर मित्रमंडली बहुत बढ़ी है आपकी तो उसको कटशौट करें पहले बता चुका हूँ यह दू यह नहीं है कि लाइफ में आपने टोटल एंजॉयमेंट छोड़ दिया, कि आपने बाहर जाना छोड़ दिया, मार्केट छोड़ दिया, हाँ यह अन्नसरी मत जाई, बीच मुठके मत जाई, अपना स्टॉक पूरा रखो भई, पहली बार में निकलना, स्टॉक पूरा रखो, टेंशन भी हो गया, अब बजार जाएंगे, तब जाएंगे, बजार गया रखो को गया, हो गया कि यह न होगा, एक पहन में कर दिया, कि तो इसलिए क्या है कि यह स्टॉक रखो अपना, एक खट्डे लेकर रखो पहन पैन, पैन, पैंसल है, नोट्बुक्स बगर, कॉन सर उसमें बड़ा बारी खर्चा है आगे काम आता रहेंगा कोई ऐसा तो है नहीं कि कोई कोई कॉपियां खाने की चीजे ज्यादा खाए जाएंगे तो इन सब चीजों को रखो अपने पास में मैनेज़ करोगे लाइफ तो मैनेज़ रहे, कि निकलना आई एसमे में बड़ी चीज है तो बड़ी चीज को बड़ी तरह से करना पड़ेगा, छोड़ी छोड़ी वातों से बड़ी बड़ी बाते बनती हैं, इसलिए ये छोटी बाते नियान लखी है, बहुत बड़े असार यह butterfly effect है तो इसमें बहुत छोट छोटी बात में बहुत बड़े प्रमाव डालती हूँ इसके बाद आपको अभी 30% से आगे नहीं बढ़े हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है उसके लिए आपको यह करना है पहली बात notes बनाने पड़ेंगे notes बनाए बिना गुजारा नहीं है शिकर में तो हम बनवाते हैं सारे subject के notes बना कर देते हैं मत बनाओ केवल रिवाइस करो लेकिन आप नहीं पड़ रहे हैं तो आपको बनाने पड़ेंगे notes कैसे बनाएं कोई formula नहीं है लोग जो कहते हैं ऐसे बनाएं वैसे बनाएं बनाते है notes बनाना आपकी अपनी कला है अगर आपने अभी तक graduation किया तभी तो आईए से मैट रहे हो graduation किया तक क्या कर रहे थे notes नहीं बनाए guided परपड़ के पास हो गए वो knowledge काम नहीं आएगी notes बनाना सीखना पड़ेगा चाहे तो पास साल लगे चाहे चार साल लगे लेकिन पहली बार निकरना है तो notes बनाना आपको आना चाहिए मैं क्या बताऊगा मैंने दो वीडियो मता रखा है Hindi English के short में 15-15 मिनिट के वीडियो में वही आप notes कैसे बना इतनी बताएजा सकता यह कला आपकी है यह खुद की है अपनी personal है आपको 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 करेंगे फाइदा आपको मिलेगा vitamins, minerals, portions अब आपको मिलेगा notes तो आपको बनाने पड़ेगी मैं क्या बताँगा तो इस notes कोई नहीं बताएगा आपको जो भी बताते हैं गलत बताते हैं reason यह ना कि notes में आपका worst hand काम करता है worst hand is a German word given by Max Weber इसका मतलब अब तक की जो knowledge आपने accumulate की है वो knowledge काम करती है मुझे क्या बता है आपने क्या knowledge accumulate कर रखी है कौन कौन subject आपने पढ़े है कौन सी किताब है पढ़ी है कि इन गुरुजनों का जो है आपने जो बताया हुआ अपने दिमाग में रखा है समाज से आपने क्या लिया है आपका nature क्या है आपका attitude क्या है how can I predict so that how can I tell you to make अपने स्ट्ट्ट्स हो जे हां पढ़े है उनको तुमें जान गाओं कि वो उनका attitude मुझे पता है सारी सीजे पता है मुझे बता भी देता हूं कि अगर बनाना है तो ऐसे बताओ बनाओ लेकिन मैं आपको कैसे बता सकता हूं आप मेरे सामने पूरे वित्यत्तु के साथ नहीं है मैं जल्दी ही आपको एक फॉर्म भी रखने वाला हूं अपने उस पर फेस्ट्बूक पर फिलप करने वाला फॉर्म जो आप अपने वित्यत्तु के बारे उस फॉर्म फिलप करके मुझे बेज सकते हैं आपसे हुँच होँगा आपकी कमिया कैया है और वह भी करने वाला हूं विद्ट टेक्टार तब क्योंकि अभी मैं तोड़ा उस टेखनीकलिटी में पहुंचा नहीं हूं आज ही मैंने सोचा है तो मैं करूँगा जरूर क्योंकि मैं determined कर लेता हूं तो मैं इराने का पकता हूँ मैं चाहता हूँ कि मैं आप लोगों से पूरी तरह जुड़ू और totally free of cost जुड़ू इसमें कोई charges में नहीं रख पूरगा कि starting में कर लिया फ्री है बाद में कह दूए है ठीक है पढ़ाने के charges ने definitely मेहनत है वो हमारा इस समय का career है retirement का और definitely retirement के बहुत पहले सी मैंने adopt कर लिया उसे तो वो तो ज़रूरी है लेकिन इसके अत्रिक्त उसमें कोई ऐसा लालस की तुरुट्टी नहीं है कि मुझे करोणों कमाने है कि क्या करना है बहुत सोटा सा class होता है 45 का class होता है आप देज सकते हैं कि मेरी लाइब लेरी है है 10,000 बुक्स स्कॅइब बिल्कुल नहीं है यह केवल पर्सनल मेरी लाइरी है स्ट्ट्ट् को कुछ मैं दे लेता उंँ बहुत सा Looks इतनी देता हूँ कि जो समालते समालते थक जा इतनी में दे देता हूँ इसमें सब कुछ है इसमें से से निकल गए प्रमान मौजूद है अखवारों में नियूज है तो आप इस तरह करें कि इसके बाद जो है तो आप कुछ बहाने गणते हैं बहाने गणते हैं कि सर में सारे सब्जेक्ट एक साथ पढ़ूं कि मैं दो-दो सब्जेक्ट टीन-पीन एक साथ लो पड़ोसी से बदला लेने के लिए, मत बनो, बन नहीं पाऊगो, ये भावना अगर है, अगर आपके दिल ने कहा है, आत्मा ने कहा है, कि आप आईस बने, बन जाएंगे, तो आप तकर जवाब देते हैं, मेरी आत्मा ने कहा है, तो आपने एक ठेका किसको दिया पड़ने का अपने को, आप ठेकेदार हैं, आप ही मालिक हैं, आपने अपने को ठेका दिया है, कि आप आईस बनेगे, मैं कहा हूँ बीच में, मैं तो नहीं आया है न या, मैंने न कहा आप से, ना मैं बनने जारा है, मैं बन चुका, इसलिए चाहे आप दो-दो सब्जेक पढ़ो, चा करना यही पढ़ेगा मिश्थ रूप से और एक बात और बताए शुरुवाद की पढ़ाई होती है नेम जो दिखाई नहीं डेती बड़ी मजबूत होती है दिखती नहीं है मेहनद बहुत लगती है पैसे मी बहुत लगते है यह शुरु की पढ़ाई है नेव दिखती नहीं है बदसूरत होती है काले रंकी एťे लगती है काला काला तारखोल वगरे ही बहुत सारी पढ़ाई आपकी एक्जाम में नहीं आने वाली है बट उस पढ़ाई के बिना आप आगे जो बढ़ी नी सकते, आप ये कहिए, के Ground Floor पर आप नहीं चड़ेंगे आप 3rd पर पहुंच जाएगे, तो कैसे पहुंचेंगे, Ground Floor की सीडियां चड़नी पढ़ेंगे, 2nd की चड़नी पढ़ेंगी तब आप थर्ड से कहुंचेंगे तो यह ग्राउंड बना रहे हैं आप इसलिए अगर ग्राउंड बनाना तो भाई एक साल पर बहुत मुश्किल है ग्राउंड बनी मनाई है आपकी वर्स्टेन बहुत अच्छी है अभी मैं बता चुका हूं वर्स्टेन के बार फिर घंटे नहीं किने जाते मैंने नहीं किने कभी मैं आपसे कह रहा हूं नाइन आवर्स मैंने नहीं किने मैं बात पलट नहीं रहा हूं अपनी मैं केवल यह कह रहा हूं कि अगर आपकी बैग्राउंड नहीं है तो भी मैं क्या कर सकता हूं यह तो आपकी बात है लाइफ समय चाहिए, it requires time अगर आप जल्दवाजी में crash course जोईन करते हैं, फिर से मैं कह रहा हूँ crash course अगर जोईन करते हैं तो आप ही crash होते हैं और दूसरा कोई नहीं होता, crash courses में फाइदा सिर्फ coaching संचालक को होता है और किसी को नहीं होता कहा है का crash course इतना बड़ा course है कोई crash होता है क्या उसमें कोई crash हो जाएगा क्या ये crash course का मतलब है आप guidebook पढ़ रहे हैं, जिससे यहाँ चलती है इन्वर्स्टीर भी कि 10 questions बता लिए 5 आजाएगी that is the crash course IS में नहीं होता, ये IS जो बनते हैं आजाएग नहीं है, ये IS जो बनते हैं ऐसे उथले लोग नहीं हों बनते हैं कि जो पता लगा 5 questions पढ़ गया आगे वो नहीं होता है इसलिए seriously पढ़िए चाहे 2 साल में निकाले चाहे 3 में निकाले, ये आपके background पो depend करता है का आपका background है क्या अगर background नहीं है तो समयं लगेगा अगर background है तो समयं नहीं лगेगा पहली बार में निकाल लेगा मतलब आपको background है background का मतलब 6 से 12 तक की NGOD हरगिज नहीं है हरगिज नहीं है बिल्कुल नहीं NCIRT किताबें बेचने वालों की केवल एक बात है समय और कुछ नहीं काने किताव कुरानी कटारी से लिस्टी अख कुछ नहीं और NCIT खरिद खरिद के उनको फाइदा पहुचाते हैं, booksellers को खाली और कुछ नहीं है, nothing like that, आपको अगर पढ़ना है तो 11-12 के NCIT ले लिजी, वो भी 2-4 सब्जेट की खाली, history के लीजे, जोगर्फिक लीजे, समिरान के लीजे, बस science की मत लीजे, कभी भूल के, science के हैं तो भी बत लीजे, वो science आती ही नहीं है, यार, यह वो science ही नहीं आती तो बे मतलब के ले रहे हो, पढ़के देख लो, समय वरगात कर लो, पूरा, कौन सी science आ रही है, NCIT से, कौन सा question आ रहा NCIT से, अब मीनवेखी लोग खोजन लग जाएंगे, सर फलाने year में ये वाला question आया थ निकालने को तो कोई भी निकालने, ये वाला ये रहा NCIT के page नमबर फलाने पर नीचे comment में लिख दे, फलाने NCIT पेज नमबर फलाना, ये इस साल question आया वो, अरे यार, उस question करने के लिए तुमने कितनी आख है पोड़ी, 85 किताब है पढ़ी तुमने, बेभू बने पूरे time अरे वही सीरा question directly रखा हुआ है TMH के science and technology में, उसमें रखा हुआ है, या किसी और book में रखा है, अरे थोड़ा सा पढ़ो अपना काम चलाओ, आगे पढ़ो, बिना मतलब भी चीज़ें पढ़ने से अपकर, इतने formula हैं उसमें, इतना description है, biology मा के लिए cell पढ़नों दिमाग ग करना है, जिस दिन से तयारी शुरू करना, उस दिन से current affairs पर पूरा ध्यान देना है, और हर current affairs की 360 degree study करनी है, यानि कि एक current affairs है, उससे related geographical factors, ecological factors, scientific factors, historical factors, economic factors, social factors, administrative factors, psychological factors, सारे पढ़ने हैं आपको, ये बीच में धुरी है current affairs, इसके चार ओर ये निकले हुए हैं, spokes और उनके चार होन है, circle, और वो circle है, IS का, तब बनते हैं, आप IS, ऐसे नहीं बन जाते हैं, ये 360 degrees जो नहीं पैचानता, वो जो है कभी नहीं बनता, इसलिए 360 पैचानता, अगर कहीं कोई current affair आता है, उस current affair के, जैसे अभी मैं बता रहा था है कि पार्लिमेंटरी सेक्रेटरी चर्चा चल रह है, UPSC के लिए ज़रूरी है, नहीं है, तमाम सारी बात आती है, देखो, current affair है, समवेदाने के, आपके लिए important है, डिली गॉर्मेंट से कोई मतलब नहीं, डिली गॉर्मेंट की बात हो नहीं, ठीक हो के, no problem, बट पढ़ों के आखरकार ये है, क्या कहां से आया, क्या आया, British Westminster system क्या है, British Pranali क्या है, portfolio system क्या है, मंत्री कैसे बनते है, चारतरेक मंत्री कैसे होते है, उनमें क्या क्या हो, यही एक्जाम्पल हमने एक वीडियो बार दिया था, कुछ भी ले लेते हैं, example कोई सा ले लेते है, Britain जो है, वो European Union में रहे के ना रहे, current affair हुआ, European Union क्या है, कब स इकनोमी पर नहीं निकलता, तो क्या प्रवाव पड़ेगा, Britain है क्या, पहले पी देवो, Great Britain, और ये जो उसका पूरा एक समगर है, पूरा, वो है क्या, आकरकार इसका entity क्या है, राजी किस प्रकार का है, किस तरह के state है, इसका imperialism क्यों था, क्या था, पूरे वर्ड में शास बिटेन का पड़ लिया, लेकिन बिटे बिटेश समवेधानिक विकास तो कम से कम देखिये, वेस्ट मिनिस्टर सिस्टम आया कहां से, अन्रेटिन कॉंस्ट्यूशन है, पूब्लिक एड के अंदर जो है, कॉंपरेटिव स्टेडी होती है, उसके अंदर तमाम चीन दी रहत तो रहा उसमें सेतु समुद्रम परियोजना के लिए, तो आखिरकार ये उस समुद्र का हालचाल क्या है, वहाँ क्या है, कौन-कौन से चटाने पाई जाते हैं, कौन से मिनरल्स हैं, कौन सी रॉक्स हैं, किस तरह का स्ट्रेट है ये, और भारत स्ट्रिलंका के बीच की जगे पर क्या विशेष्टाएं हैं, क्या-क्या वहाँ के प्रोडक्स हैं, मैरीन प्रोडक्स क्या-क्या हैं, चर्चा में है, सेतु समुद्रम मान लीजिए, पिछले बार जब भी थी, लेकिन आपको पढ़ना ये समय सारा, कितना टाइम बचेगा, कितने किलोमीटर बचे और कुछ नहीं करो, पूरी जोगर्फी साल बर नोट्स बनाऊनों बैटके, कोचिंग करती हैं, कि वो खाली important question दिया और करा दिया, हम केवल वो पढ़ाते हैं, पूरा important question नहीं देते हैं, exam time पर देते हैं, केवल पढ़ाते हैं, सारा जो की पूरा syllabus पढ़ाते हैं, complete syllabus, syllabus में current affairs को 360 की तरह पढ़ाते हैं, पूरी तरह से, सारे subject से जोड के पढ़ाते हैं, because I am expert of seven subject, so that I can teach, 360 degree वो teacher कैसे पढ़ाएगा, जिसको एक ही subject आता है, economics वारा खाली economics जानता है, psychology नहीं पता है, अब कोई economics में psychology, अरे economics में तो पूरी psychology, marketing क्या है, marketing, consumer behavior, उसी पर सारी economy चल दढ़ यह सारा e-commerce और यह सब psychology भई, psychology विदा नहीं चलता, जब तक आपको consumer psychology नहीं पता है, आप कैसे analyze कर पाऊँगे, तो उसके साथ psychology पता होनी चाहिए, management में अंदर आता है, advertisement, selling, यह चीज़े नहीं पता, तो कैसे पढ़ाऊँगे, कैसे बताऊँगे, इसकी economy क्या है, इसके सा सामाजिक प्रभाव क्या है, social impact नहीं पता, क्या फाइदा हुआ, social impact exam में आएगा, निबंद में आएगा, question papers में आएगा, question तो देखो पुराने उठा नहीं, तब पता लगेगा, पर जब वो social impact आएगा, सामाजिक प्रभाव, आप बगले जांके, क्योंकि जिस सर ने आप जो है, दो चार कर्वस के अलावा, दूसरे पुरी ग्राफ, चार्ट, economics में आते नहीं कर दी, क्या फाइदा इतना सारा पढ़ने हैं, पूरी ग्राफ, ये ग्राफ, ये ग्राफ, ये ग्राफ, सारी सारे बने पढ़ने पढ़ने, ग्राफ सारे, सोचो भई, कि आता क्या है, दो लाख चीजों के बीच में, कमाम कोचिंग्स आपको डूबो डालती हैं, कि आप कम से कम दो लाख फैक्ट पढ़ें, और उस बीच में डूग के आपको कुछ नहीं पता लगता, एक्वली सारे फैक्ट समेट के 20 दार फैक्ट जब होते हैं एक पेपर में, तब जाके आ प्लेस इंपोर्टेंट नाम, प्लेस इंपोर्टेंट कोई नाम, इसी तरह डेटा, ऐसे करके इसा फैक्ट कैलाते हैं, तो ये फैक्ट आपको, 20,000 फैक्ट तो बड़े आराम से पढ़ जाते हैं, कोई दिक्तर नहीं, लेकिन आपको ये सब 360 के साब से पढ़ना है, आदे रखिए, आई ट्रस्ट ये, पूरी तरह में दिया आप पर बनुसा है, युवापीडी में पूरा पक्का बनुसा है, इसलिए उस युवापीडी का प्रतिद्यत्तु करिए, जिस पर मुझे बनुसा है, थैंक्यू